नीमच में जहाँ एक तरफ जिला प्रशासन ने गत्तिस महीं तक लोगडाउन बढ़ा गिया हैं वहीं देखा जाए तो रोज मर्ला के चीज़े फल, सबजी, किराना, आटा, चक्की को लेकर आम जन्ता में रोज देखा ज़रा है उसी के चलते सान्य विधायक बिलिप सिंग परिहार ने जला कलेक्टर में कगरवाल से निवेदन किया है कि बहुत चलत आपदर प्रबंदक के बैठक बुलाई जाए और कोरोना संक्रमिन के चलते मरीजों को नारियल पानी, पल, फूल, आदे की आविश्यक्ता लगती है ऐसे में मरीज वा परिजन यहां वहां भटक पर रहते हैं जिसके चलती आपदर प्रबंदक के बैठक में बुलाई होने जहां पर इन्हें भी कुछ घंटों के लिए चूट दिया जाए ऐसा होने बैठक बुलाने के लिए कहा है जिसको लेकर क्या खास सान्य विधायक बि प्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान सब को ग्यों देने का काम कर रहे हैं उनको पिसाने कहां जाए इसलिए मैंने एक पत्र लिखा है कि उसमें आटा चक्की खोली जाए दूसरा हमिट की बढ़ाने के लिए लोग मजबूत हो इसके लिए अब देखते हैं क लोग नदियल पानी के लिए घूमते रहते हैं फलों के लिए घूमते रहते हैं तो मैंने यह सुजाओ दिया था कि आप फ़ल की दुखान भी खोलें यदि हो तो सब़्जी की एकाट दो गटे के लिए वो भी खोलें जिससे लोगों को सुज़दा हो अन्य जिलों में भी बड़े बड़े महानगरों में भी ये कही ने कही दो दिन में दो घंटे एक दिन में एक घंटे ऐसे खुलने की विवास्ता है तो हम कल आपदा समंदरी की बेठक है उसमें नेड़ा लेंगे कि लोगों को सुझधा हो जो कि कम से कम अपना भोजन कर सके और मैंने ये भी अख्याओ आते हैं उनको हम देने का काम करते हैं जिससे कि लोगों को किसी प्रकार की अविवास्ता है दो घंटे आ कोलने की वह आप आप भंगा लें ये लागू करें नीवज से दिपक खताबिया की ये रिपोर्ट